हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नए वीडियो के साथ। उम्मीद करती हूँ आप स्वस्थ होंगे। आज की वीडियो में देखिए हम यहाँ बहुत ही सुंदर बुनाई का डिज़ाइन सीखेंगे। आप इसे किसी भी कलर की वूल पर डालिए, बहुत ही सुंदर लुक देता है और डिज़ाइन। इस डिज़ाइन को आप ladies cardigan, gents sweater, jacket, muffler, बच्चों के sweater सभी पर अप्लाई कर सकते हैं। देखिए बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने बॉर्डर बनाया है। उसके बाद जो हमने रो बनाई है, फोर रोज़ में और डिज़ाइन बनकर कंप्लीट हो जाता है। और जो फंदे कास्ट ऑन करना है stitch को छोड़कर यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको आठ फंदे, आठ फंदे, आठ फंदे करते हुए जाना है। और आखिर में आपको चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे और एक एस stitch लेना होगा आखिर वाला। और ऑपोजिट साइड से देखिए हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिखाई देगा, जो आइडेंटिकल बिल्कुल भी नहीं है। सो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। डिज़ाइन बनाने के लिए अलग से सिलाई पर मैंने बाईस फंदे डाले हैं। एस को छोड़कर देखिए one two three four five six seven eight, एक डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। One two three four five six seven eight, two design और चार फंदे ये एक्स्ट्रा और एक एस stitch आखिर वाला। टोटल ट्वेंटी टू फंदे फर्स्ट और राइट साइड से बनाना स्टार्ट करते हैं। एस stitch को हमने यहाँ पे स्लिप कर लेना है, यानी कि बिना बुना उतारना। उसके बाद धागा अपनी तरफ घुमाएंगे, यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होगा। चार फंदे हमने यहाँ पे उल्टे बुन लेने, वन टू थ्री फोर, धागा बाहर की तरफ, चार फंदे सीधे बुनेंगे। यह डिज़ाइन की फाउंडेशन रो है, यानी कि फंदों को डिवाइड करने के लिए मैंने ये फर्स्ट रो बनाई है। चार फंदे सीधे, देखिए stitch को बिना बुना उतारा, चार फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे। इन आठ फंदों को फिर से दोहराएंगे, धागा अपनी तरफ घुमाएंगे, चार फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा बाहर की तरफ, चार फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर, धागा अपनी तरफ घुमाएंगे, दो फंदे, one two three and four, चार फंदे उल्टे, धागा बाहर की तरफ, एस stitch को हमने यहाँ पे सीधा बुन लेना है। फाउंडेशन रो फर्स्ट हमारी बनकर यहाँ पे कंप्लीट हो गई है राइट साइड से। अब देखिए सेकंड रो रॉन्ग साइड से, यहाँ पे हमने देखिए सभी फंदे stitch को हमने बिना बुना उतार देना है और जो बाकी के फंदे हमारे उसे हमने उल्टा बनाकर पूरी सिलाई कंप्लीट कर देनी है, यानी कि पूरी सिलाई पर्ल वाइज बुनेंगे हम। डिज़ाइन के फर्स्ट और राइट साइड से बनाना स्टार्ट करते हैं।
एस stitch को बिना बुना उतारेंगे। अब धागा अपनी तरफ घुमाएंगे, यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होगा। चार फंदे उल्टे बुनेंगे, वन टू थ्री फोर, धागा बाहर की तरफ। नेक्स्ट दो फंदे सीधे, वन टू। अब सिलाई पर धागा लपेटेंगे लाइक दिस। फर्स्ट थर्ड वाले फंदे को घुमा देंगे, देखिए इस तरह से घुमा देना है। घुमाने के बाद इसे राइट नीडल पर रखेंगे। उसके बाद फोर्थ वाला फंदा भी राइट नीडल पर रखते हुए पीछे की तरफ से दो का एक बनाएंगे। देखिए एस stitch को हमने बिना बुना उतारा, चार फंदे उल्टे बुने, दो फंदे सीधे, धागा लपेटा, सिलाई पर जाली डाली, दो का एक किया पीछे की साइड से। इन्हीं आठ फंदों को फिर से दोहराएंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा बाहर की तरफ, दो फंदे सीधे, सिलाई पे धागा लपेटते हुए जाली डालेंगे, तीसरा फंदा घुमाएंगे फंदे को, राइट नीडल पर रखेंगे बिना बुना हुआ, और चौथा फंदा भी दोनों को बुनते हुए हमने एक बना देना पीछे की तरफ से। दो डिज़ाइन कंप्लीट हो गए हैं। नेक्स्ट चार फंदे उल्टे बुनेंगे, आखिरी वाले दो तीन और ये चार, धागा बाहर की तरफ। एस stitch को हमने यहाँ पे सीधा बुन लेना है। फर्स्ट रो राइट साइड से बनकर कंप्लीट हो गई है। सेकंड रो रॉन्ग साइड से यहाँ पे हमने देखिए एस stitch को स्लिप करना है। उसके बाद हमने पूरी सिलाई उल्टी बुन लेनी है। सेकंड रो है डिज़ाइन की उल्टी तरफ से, तो यहाँ पे हमने सभी फंदे जो हमने जाली डाली है उसे भी हमने उल्टा बुन लेना है, और जो बाकी फंदे हैं सिंपल फंदे हैं उसे हमने पर्ल वाइज बुन लेना है। सेकंड रो रॉन्ग साइड, देखिए जाली वाला फंदा है उसे भी हमने उल्टा बुन लेना है, जो बाकी सिंपल फंदे हैं उसे हमने उल्टा बुन लेना है। यानी कि पूरी सिलाई सेकंड रो में हमने उल्टी बनाकर कंप्लीट कर देनी है, और एस stitch को भी यहाँ पे हमने उल्टा ही बुन लेना है। दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई है। थर्ड रो की तरफ आते हैं राइट साइड, एस stitch को बिना बुना उतारेंगे, धागा अपनी तरफ घुमाएंगे, चार फंदे हमने उल्टे बुन लेने हैं, वन टू थ्री फोर, धागा बाहर की तरफ। देखिए जो दो फंदे सीधे बुने थे इन दोनों फंदों का हमने आगे की तरफ से बुनते हुए दो का एक बना देना है। फिर जाली डालेंगे, जिसमें हमने दो फंदों पर डिज़ाइन डाला था उसे हमने सीधा बुन लेना है। देखिए दो फंद एस को स्लिप किया, दो, चार फंदे उल्टे, दो का एक बनाया, जाली डाली, दो फंदे सीधे बुने। इन्हीं आठ फंदों को फिर से दोहराएंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, वन टू थ्री फोर, धागा बाहर की तरफ, दो फंदे आगे की तरफ से नीडल इंसर्ट करेंगे, दो का एक बनाएंगे, फिर जाली डालेंगे, फंदों को ट्विस्ट किया है हमने, यानी कि डिज़ाइन ट्विस्ट किया है, दो फंदे सीधे। आखिर में धागा अपनी तरफ घुमाएंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, वन टू थ्री फोर, धागा बाहर की तरफ, एस stitch को हमने सीधा बुन लेना है। तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई है डिज़ाइन की। फोर्थ रो रॉन्ग साइड और लास्ट रो है डिज़ाइन की। एस stitch को स्लिप करने के बाद पूरी सिलाई हमने उल्टी बना देनी है। बहुत ही इजी डिज़ाइन है, बिगिनर फ्रेंडली डिज़ाइन है। आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट पर डालिए, बहुत ही सुंदर लुक देता है ये डिज़ाइन। आप चाहे तो इसे जेंट्स sweater पर, ladies sweater, jacket, cardigan, muffler सभी पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस बच्चों के सॉक्स, बेबी सेट, कैप सभी पर अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए फोर्थ रो रॉन्ग साइड से पूरी सिलाई बनाकर कंप्लीट कर दी है। तो ये था चार सिलाइयों का डिज़ाइन। हमने चार सिलाइयाँ बनाकर कंप्लीट कर दी है और डिज़ाइन देखिए वन टू फोर रोज बनकर कंप्लीट हो गई है। टू बेसिक रो बनाई हमने, एक फाउंडेशन रो और एक उल्टी तरफ से उल्टी उल्टी बनाई थी। उसके बाद देखिए अगर आप इसे ज़्यादा फंदों पर ज़्यादा इसकी रोज़ बनाते हैं तो ये, ये डिज़ाइन कुछ इस तरह दिखाई देगा जो बहुत ही सुंदर लगता है। देखिए तो ये था आज का डिज़ाइन। आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में अवश्य साझा कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। आपका समय शुभ रहे। हर हर महादेव।